हेलो फ्रेंड्स मैं एक बार फिर से आपके लिए अपने चैनल का एक नया वीडियो लेकर आया हूँ जो की रॉंडा बर्न की किताब दस सीक्रेट पर आधारित है। रॉंडा बर्न ने हमें अपनी इस किताब में आकर्शन के नियम यानी की लौ आफ अट्रेक्शन के बारे में बताया है। की भी जिन्दगी बदल सकती है। इसलिए उन्होंने इस नियम पर एक फिल्म बनाई जिसका नाम है दसीक्रेट और उसके बाद दसीक्रेट किताब भी लिखी। हमारा ये वीडियो उन्ही की इस किताब पर आधारित है। दोस्तों इस वीडियो समरी को मैंने तीन पार्ट के वीडियो सीरीज में डिवाइड किया है। अपने इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आखिर आकर्शन का नियम यानि की लौ अफ अट्रेक्शन क्या होता है। तो चलिए शुरुवात करते हैं इस बुक के पहले पार्ट से। दोस्तों श्रिष्टी के नियम हम सब के लिए बराबर हैं। आप चाहें भारत में रहते हों, अमेरिका में, आस्ट्रेलिया में या दुनिया के किसी भी देश में। स्रिष्टी के नियम हम सब के लिए एक हैं, हम सब एक ही नियम और एक ही शक्ती के साथ काम करते हैं और वह नियम है आकर्शन का नियम जिसे अंगरेजी में लौ ओफ अट्रेक्शन भी कहते हैं। अकर्शन का नियम ही वो रहस्य है जो Ronda Burn पूरी दुनिया के साथ शेयर करना चाहती हैं। आपके जीवन में जो कुछ भी हो रहा है उसे आप अपने जीवन में अकर्शित कर रहे हैं। आप हर चीज को अपने विचार और अपने दिमाग में बसी हुई तस्वीरों के माध्यम से अकर्शित करते हैं। आप जो भी सोचते हैं और जो भी तस्वीरे अपने दिमाग में रखते हैं उन्हें आप अपने जीवन में अकर्शित करते हैं। इतिहास के काम्याब लोगों ने कहीं न कहीं अपने काम में आकर्शन के नियम का जिक्र किया है। इतिहास के सभी धर्मों में इसका जिक्र अपनी कहानियों और गरंथों में किया है। दुनिया में सबसे अधिक दौलत मंद लोगों ने दौलत कमाने के लिए आकर्शन के नियम का इस्तमाल किया है। वे अपने मन में दौलत और प्रचुरता के बारे में सोचते हैं और कोई भी विपरीत विचार अपने मन में नहीं आने देते। उनके दिमाग में सरवादिक विचार दौलत के ही होते हैं जिसके कारण वे अपने जीवन में बहुत सारी दौलत अकर्शित करने में काम्याब होते हैं। अकर्शन का नियम आपके मन में प्रबल विचारों पर काम करता है। अकर्शन का नियम कहता है कि जिस तरह के विचार आप अपने मन में सोचेंगे उसी तरह के विचारों को अपने जीवन में अकर्शित करेंगे। अगर आप सकारात्मक विचारों वाले लोगों और सकारात्मक परिस्थित्यों को अकर्शित करेंगे। अगर आप अपने मन में हमेशा नकरात्मक विचार रखेंगे तो नकरात्मक विचार वाले लोगों को अपनी और अकरशित करेंगे आपका वर्तमान जीवन आपके बीते वे समय के विचारों का ही परिणाम है आप जो बातें सबसे जादा सोचते हैं उनी को अपने जीवन में अकरशित करते हैं आप यह जान सकते हैं कि अपने जीवन के हर शेत्र के बारे में आपके प्रबल विचार क्या है अगर आपके जीवन का कोई हिस्सा खराब चल रहा है, तो उसके बारे में अपने विचारों को बदल कर आप उसे ठीक कर सकते हैं. इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने जीवन के किसी भी हिस्से को आसानी से बदल सकते हैं. हमारे विचारों की एक frequency होती है और जब भी आप अपने मन में कोई विचार सोचते हैं तो वे एक signal की तरह स्रिष्टी में जाता है और अकर्शन के नियम से उसी frequency के लोगों, कारियों और परिस्तितियों को हमारे जीवन में अकर्शित करता है स्रिष्टी में जाने वाली हर चीज अपने स्त्रोत के पास लौट आती है और अपने विचारों के स्त्रोत आप ही है इसलिए स्रिष्टी में जाने वाले आपके विचारों के signal किसी ना किसी रूप से दोबारा आपके पास ही लौट आते हैं जिस frequency के विचार आप अपने मन म उसी फ्रिक्वेंसी के विचारों वाले लोगों को अपने जीवन में आकर्शित करते हैं। अकर्शित करेंगे। अब सवाल ये उटता है दोस्तों कि अगर केवल सोचने से ही विक्ति सब कुछ पा सकता है तो हर कोई अपने सपनों की जिन्दगी क्यों नहीं जी रहा। वे ऐसा अपने मन में सोचते हैं। वे अपने जीवन में ये सब कुछ नहीं चाहते लेकिन वे आपने बारे में ऐसा ही सोचते हैं और ऐसा ही बोलते हैं। असल में ऐसा सोचने से और बोलने से वे उनी बातों को अपने जीवन में अकरशित कर रहे होते हैं। आकरशन का नियम केवल आपके प्रबल विचारों पर बड़ी सटीकता से काम करता है। दोस्तों, अब मैं आपको अकरशन के नियम के कुछ उधारन बताता हूँ। और वे आपके रस्ते में ऐसी रुकावटें पैदा करती हैं जिससे कि आप रोज लेट हो जाते हैं। दूसरा उधारन, जब कोई व्यक्ति आपके साथ बत्तमीजी करता है तो आप बुरा महसूस करते हैं और ऐसा सोचते हैं कि वे व्यक्ति बत्तमीज है। उस व्यक्ति के बारे में आपका विचार इसी तरह स्रिष्टी में जाता है। और जब आप केहते हैं कि मैं नहीं चाथा कि व्यक्ति मुझस से बत्तमीजी करे तो स्रिष्टी इसे कुछ इस तरह से सुनती है। मैं चाहता हूँ कि वैव्यक्ति मुझसे बत्तमीजी करें और उसके अलावा और भी लोग मुझसे बत्तमीजी करें और आपके साथ ठीक वैसा ही होता है। जब आप ऐसा सोचते हैं कि ये काम बहुत मुश्किल है मैं इसे नहीं कर सकता तो स्रिष्टी उसे कुछ इस तरह से सुनती है। वैसा ही होता है। परिणाम के रूप में वही सब कुछ वापस कर देता है। जब आप अपने मन में लगातार लंबे समय तक नकरात्मक विचार रखते हैं तब जाकर कहीं आपके जीवन में कुछ नकरात्मक होता है। इसलिए आपको अपने मन में आने वाले नकरात्मक विचारों के बारे में चिंता नहीं करनी चाहिए। आप फैसला कीजिए कि आज से आप केवल सकारात्मक विचार ही सोचेंगे यानि कि अपने जीवन में सिर्फ पॉजिटिव ही सोचेंगे। दोस्तों आज आपकी जिन्दगी जैसी भी है अच्छी या बुरी उसे आपने ही अकरशित किया है। इस बात को स्विकार करना थोड़ा मुश्किल है लेकिन एक बार आपने इस से स्विकार कर लिया तो यह जिन्दगी बदलने वाली बात हो जाएगी। तो फिर यहां मैं आपको एक जरूरी बात बताना चाहता हूँ। आकरशन का नियम यह नहीं कहता कि जो भी आप अपने मन में सोचेंगे आपके जीवन में वही होगा। जो भी विचार आप अपने मन में सोचेंगे उन विचारों की एक फ्रिक्वेंसी होती है। आप अपने जीवन में उन ही लोगों, परिस्तित्यों और परिणामों को अकरशित करेंगे जिनकी फ्रिक्वेंसी आपके विचारों की फ्रिक्वेंसी से मैच होगी। दोस्तों कुछ लोग सोचते हैं कि अब उन्हें अपने विचारों पर नजर रखनी होगी लेकिन एक रिसर्च के मुताबिक व्यक्ति के दिमाग में एक दिन में 60,000 विचार आते हैं इतने विचारों पर नजर रखना एक बहुत मुश्किल काम है इसलिए हमारे पास एक असान तरीका है यह जानने के लिए कि हमारे विचार सही हैं या गलत और वह तरीका है हमारी भावनाएं जिने हम अंग्रेजी में फीलिंग्स भी कहते हैं अपनी भावनाओं से आप जान सकते हैं कि आप क्या सोच रहे हैं और सही सोच रहे हैं या गलत हमारी भावनाओं दो तरह की होती हैं अच्छी भावनाओं और बुरी भावनाओं में आप अच्छा महसूस करते हैं और बुरी भावनाओं में आप बुरा महसूस करते हैं जब आप अच्छा महसूस कर रहे होते हैं तो समझ लिजे कि आप सही रस्ते पर हैं और आप अपने जीवन में उन परिस्तितियों को आकरशित करेंगे जो आपको और भी अच्छा महसूस करवाएंगी. प्यार, उमंग, खुशी और आभार व्यक्त करना अच्छी भावनाओं के कुछ उधारन हैं. जब आप बुरा महसूस करते हैं तो आप गलत रस्ते पर होते हैं और आप और भी बुरी परिस्तितियों को अपने जीवन में आकरशित करेंगे. गुसा, निराशा, पश्तावा और शिकायत करना बुरी भावनाओं के कुछ उधारन हैं. दोस्तों, हम सबने अपने जीवन में ऐसे दिन देखे हैं जब एक के बाद एक सब कुछ गलत हो रहा होता है. यह सब केवल एक ही विचार से शुरू होता है चाहे आपको उसकी जानकारी हो या नहीं. एक खराब और खराब विचारों को अकरशित करता है जिससे उनकी फ्रिक्वेंसी बढ़ जाती है और आपके जीवन में कुछ नकुछ बुरा घटित होता है. जब आप उस बुरी घटना पर प्रतिक्रिया करते हैं तो और भी बुरी घटनाओं को अपने जीवन में अकरशित करते हैं और इस तरह यह सिलसिला चलता रहता है जब तक कि आप अपने विचारों की फ्रिक्वेंसी को बदलते नहीं हैं। आपको अपने विचारों की फ्रिक्वेंसी को बदलना होगा और नकारात्मक विचारों की बजाए सकारात्मक विचार सोचने होंगे। दोस्तों, अगर आप अपनी जिन्दिगी को बदलना चाहते हैं, तो आप अपने विचारों को आज से ही बदल सकते हैं। जैसे कि माइकल बर्नाड जो की एक आध्यात्मी गुरू है, उन्होंने हमें अपने विचारों को और जीवन को बदलने के लिए एक उपाय बताया माइकल बर्नार्ड कहते हैं कि आप सिहत मन महसूस करना शुरू करें, आप दौलत मन महसूस करना शुरू करें, आप महसूस करें कि आपके चारों और प्यार ही प्यार है, चाहे असल में ये सब ना भी हो, तो आप देखेंगे कि प्रकृति आपके विचारों पर प्रतिकिया क और आपको वही सब देगी जो आप सोच रहे हैं और महसूस कर रहे हैं इस तरह से अपने विचारों को बदल कर आप अपने जीवन में मिलने वाले परिणामों को भी बदल सकते हैं तो चलिए जानते हैं कि इस रहस्य का इस्तमाल कैसे करें दोस्तों अब मैं आपको सिध्धान्त को कैसे फॉलो कर सकते हैं लेखिका ने अपनी पुस्तक दसीक्रिट में एक रचनात्मक परक्रिया बताई है जिसका इस्तमाल करके आप अपने जीवन में कुछ भी प्राप्त कर सकते हैं और कुछ भी बन सकते हैं तो आईए जानते हैं कि रचनात्मक परक्रि में आपका सबसे पहला कदम है मांगना आप जो भी अपने जीवन में चाहते हैं अपने मन में वे चीज और स्रिष्टी से मांगिए इसके लिए सबसे पहले आपको ध्यान से सोचना होगा कि आप क्या चाहते हैं जब भी आप किसी से कुछ मांगते हैं तो स्रिष्टी उसका जवाब ज़रूर देती है और स्रिष्टी हमेशा यही जवाब देती है आपकी इच्छा ही मेरा आदेश है आप जो भी चाहते हैं उसे एक आगस पर वर्तमान काल में लिखिए दोस्तों यह ज़रूरी है कि आप जो भी चाहते हैं उसे भविश्य काल में नहीं केवल वर्तमा काल में ही लिखें मान लीजे कि आप BMW गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो आपको ऐसा नहीं लिखना कि एक दिन मैं BMW गाड़ी लूँगा बलकि आपको इस तरह से लिखना है कि मेरे पास BMW गाड़ी है या फिर आप इस तरह से लिख सकते हैं कि मैं बहुत खुश और शुकर गु कि आप जो भी चाहते हैं उसके बारे में आप स्पष्ट हैं आप इस तरह से नहीं कह सकते कि मैं पैसे कमाना चाहता हूँ आपको स्पष्ट रहना होगा कि आप कितने पैसे कमाना चाहते हैं आप ऐसा नहीं कर सकते कि गाड़ी खरीदना चाहता हूँ आपको स्पष्ट होन कि आप कौन सी गाड़ी का कौन सा मॉडल खरीदना चाहते हैं और उस गाड़ी की कीमत क्या है अगर आप सपश्टता से नहीं मांगेंगे तो अकर्शन का नियम आपको अपनी मंच चाही चीज नहीं दे सकता अगर आप युनिवर्स में मिक्स्ड सिगनल भेजेंगे तो आप आपको परिणाम भी मिक्स्ड ही मिलेगा आप जो भी चाहते हैं आपको वे सृष्टी से केवल एक ही बार मांगना है मांगने की प्रक्रिया किसी रेस्टोरेंट में जाकर मेन्यू कार्ड से ओरडर देने जैसी है आप एक बार वेटर को ओरडर को दुबारा नहीं देते क् कि waiter आपका order लेकर आएगा ठीक उसी तरह आप स्रिष्टी से एक चीज केवल एक ही बार मांगें अगर आप बार बार एक ही चीज स्रिष्टी से मांग रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपको स्रिष्टी पर विश्वाश नहीं है इसलिए पहले अपने मन में स्पष्ट करें कि आप क्या चाहते हैं उसके बाद स्रिष्टी से मांगने के लिए उस चीज की अपने दिमाग में स्पष्टता से कलपना करें दूसरा स्टेप है बिलीव रचनात्मक प्रक्रिया में दूसरा कदम है विश्वाश करना रचनात्मक प्रक्रिया में किसी भी चीज को स्रिष्टी से मांगने के बाद आपको यकीन करना होगा कि वह चीज आपकी हो चुकी है मांगने के बाद आपको उस चीज की चिंता नहीं करनी चाहिए कि वह आपको कैसे मिलेगी आपको स्रिष्टी पर अटूट विश्वाश करना है कि सही समय आने पर वे आपको आपकी मन चाही चीज दे देगी दोस्तों, जब आप कोई भी चीज स्रिष्टी से मांगते हैं और विश्वाश करते हैं कि वे आपको मिल चुकी है तो पूरी स्रिष्टी सक्रियो होकर आपके सपने को साकार करने में लग जाती है दोस्तों रचनात्मत प्रक्रिया में आपको एक बात का खास ध्यान रखना होगा रचनात्मत प्रक्रिया के दोरान स्रिष्टी से कुछ भी मांगने के बाद आपको ऐसा बिलकुल नहीं सोचना चाहिए कि आपकी मन चाही चीज अभी तक आपको नहीं मिली है क्योंकि ऐसा करने से स्रिष्टी को यह सिगनल जाता है कि आपके पास वह चीज नहीं है और स्रिष्टी उसी पर अमल करती है दूसरी और जब आप रचनात्मत प्रक्रिया में इस तरह से सोचते हैं कि आपकी मन्चाही चीज आपको मिल चुकी है, तो स्रिष्टी उस पर अमल करती है और आपकी मन्चाही चीज आपको दे देती है. जब आप घर या नई गाड़ी की बुकिंग करते हैं, तो आप यकीन करते हैं कि कुछ ही देर में आपका घर या आपकी गाड़ी आपको मिलने वाली है आप अपने घर या गाड़ी की दुबारा booking नहीं करते क्योंकि आपको विश्वाश होता है कि एक बार booking करने पर वै कुछ ही दिनों में आपको मिल जाएगी स्रिष्टी से कुछ भी मांगना एक घर या गाड़ी की बुकिंग करने जैसा ही है मांगने के बाद आपको पूरा विश्वाश होना चाहिए कि सही समय पर वह चीज आपको मिल जाएगी जब आप पूरा विश्वाश करते हैं तो यह स्रिष्टी सभी परिस्थितियों, लोगों और घटनाओं को जबरदस तरीके से प्रेरित कर देती है ताकि आपकी मंचाही चीज आप तक पहुंच जाए इतिहास के काम्याब लोग किसी लक्ष को निर्धारित करने से पहले यह बिलकुल नहीं सोचते थे कि वे उसे कैसे हासिल करेंगे वे बस इतना जानते थे कि उन्हें वे लक्ष हासिल करना है दोस्तों इन वीडियोस को आप तक लाने में हमें बहुत महनत और बहुत जादा समय लगता है तो अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल ब्रेन बुक को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आएं तो उन पर लाइक, शेर या कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलेगा और बेल आइकन को दबाना तो बिल्कुल ही नहीं आपका प्रोचसाहन हमें और ऐसे वीडियोस को आप तक लाने में मदद करेगा तीसरा स्टेप है रिसीव रचनात्मक प्रक्रिया का तीसरा कदम है पाना आप स्रिष्टी से जो भी चाते हैं उसके बारे में अच्छी भावनाएं महसूस करें ठीक उसी तरह महसूस करें जैसे आप उसे पाने के बाद करते रचनात्मक प्रक्रिया में खुश रहना और अच्छा महसूस करना बहुत जरूरी है क्योंकि अच्छा महसूस करने से आप खुद को उसी फ्रिक्वेंसी पर रखते हैं चिस फ्रिक्वेंसी पर आपकी मंचा ही चीज होती है आकर्शन के नियम के अनुसार वही दो चीज़ें करीब आती हैं जो एक ही फ्रिक्वेंसी पर होती हैं सबसे पहले आप किसी चीज़ को स्रिष्टी से मांगते हैं उसके बाद यकीन करते हैं कि आप उसे पा सकते हैं और उसके बाद उसे पाने के लिए अच्छा मैसूस करते हैं। किसी भी चीज को पाने का सबसे आसान तरीका ये है कि आप बिलकुल वैसा ही मैसूस करें जैसा आप उसे पाने के बाद करतें। जब आप अच्छा मैसूस करते हैं तो आप पाने की फ्रिक्वेंसी पर होते हैं, इसलिए उस चीज के बारे में अच्छा मैसूस करें जो आप चाहते हैं और आप जल्दी उसे पालेंगे। आकर्शन का नियम, इसकी शिक्षा और इसके अभ्यास का मतलब यह पता लगाना है कि आप अपनी मन चाही चीज को पाने की भावनाएं किस तरह उत्पन करते हैं। दोस्तों, कई बार आपको अपनी मन चाही चीज पाने के लिए कोई काम भी करना पड़ता है। अगर आप नहीं जानते कि उसे पाने के लिए आपको क्या काम करना है तो स्रिष्टी आपको रस्ता दिखाएगी। आपको वह काम करने का मौका मिलेगा और उसी मौके पर अपको रस्ता दिखाती है। दोस्तों, जैसे कि आप रचनात्मक प्रक्रिया को पूरी तरह समझ चुके हैं तो अब आप उसे अपने जीवन के हर शेतर में इस्तमाल कर सकते हैं। आप जो भी पाना चाहते हैं वे पा सकते हैं और जो भी बनना चाहते हैं वे बन सकते तो चलिए अब हम अपने जीवन के मुखे हुस्सों में आकर्शन के नियम और रचनात्मक प्रक्रिया का इस्तमाल करना सीखें। रहसे और आपका शरीर। दोस्तों, अब हम रचनात्मक प्रक्रिया का इस्तमाल उन लोगों के लिए करेंगे जिनका वजन जादा है और जो अपना वजन कम करना चाहते हैं। जिन लोगों का वजन जादा है, उन लोगों के लिए सबसे पहले यह समझना जरूरी है कि जब तक वे वजन कम करने पर अपना ध्यान केंद्रि करेंगे, तब तक वे यह वजन नहीं कम कर पाएंगे। आपने देखा होगा कि आज की युग में बहुत से लोग अपना वजन कम करने के लिए डाइटिंग करते हैं। डाइटिंग करते हुए उनका ध्यान वजन कम करने पर ही रहता है और यही कारण है कि डाइटिंग काम्याब नहीं होती। जब तक आप वजन कम करने पर ध्यान देंगे, तब तक आप वजन कम करने की और ही आकरशित होते रहेंगे, आप कितनी भी कोशिश कर लें अपना वजन कम नहीं कर पाएंगे, स्रिष्टी आप के लिए वजन कम करने के और भी कारण देगी, क्योंकि आपका ध्यान वजन कम क तो यही सोचते हैं कि उनका वजन जरूरत से ज़ादा है और स्रिष्टी उन्हें जवाब देती है आपकी इच्छा ही मेरा आदेश है और उनके वजन को ज़ादा बनाए रखती है भले ही डॉक्टर उन्हें बताते हैं कि उनके थाइरोइड गरंती के धीमे होने की वज़े स से उनका वजन ज़ादा है उनका मेटबॉलिजम धीमा है लेकिन असल में यह सब मुटापे के बारे में सोचने के बहाने हैं यह विचार हमारे अपने नहीं है बलकि हमें डॉक्टरों से और दूसरे लोगों से सुनने को मिलते हैं और हम उन्हें बिना सोचे समझे अपना कुछ लोग कहते हैं कि जादा खाना खाने से या जादा कैलरी से उनका वजन बढ़ता है लेकिन यह सब केवल उनकी सोच है क्योंकि वह ऐसा सोचते हैं कि जादा खाने से उनका वजन बढ़ता है इसलिए स्रिष्टी उन्हें कहती है आपकी इच्छा ही मेरा अदेश है और कम खाना खाने पर भी उनका वजन जादा ही रहता है भोजन तब तक आपका वजन नहीं बढ़ा सकता जब तक आप उसके बारे में ऐसा सोचते नहीं है खाना खाने से आपका वजन तभी बढ़ता है जब आप कुछ भी खाते समय यही चिंता करते हैं और महसूस करते हैं यह मेरा वजन तो नहीं बढ़ जाएगा जो दुबले पतले होते हैं और बड़े गर्ष से कहते हैं कि मैं चाहे कितने भी खालूं लेकिन मेरा वजन हमेशा नॉर्मल रहता है और हमेशा मैं फिट रहता हूं तो स्रिष्टी उनसे कहती है आपकी इच्छा ही मेरा आदेश है और उनके वजन को नॉर्मल ही रखती है चाहे वै कुछ भी खालें आपकी इच्छा को पूरा होने में कितना समय लगता है रॉंडा बर्न की किताब दे सीक्रिंट में डॉक्टर जो विटैल कहते हैं आपकी इच्छा को पूरा होने में जितना भी समय लगेगा उसके लिए कोई नियम पुस्तिका नहीं है आपकी इच्छा जल्द पूरी हो सकती है और उसमें समय भी लग सकता है यह सब आपके और सृष्टी के तालमेल पर निर्भर करता है महान वेग्यानिक अलबर्ट आइंस्टाइन ने हमें बताया था कि हम इस समय केवल एक भ्रहम में हैं हम समय में विश्वाश करते हैं क्योंकि हम अपने जीवन में चीजों को एक के बाद होते वे देखते रहते हैं आइंस्टाइन और क्वांटम भौतिक शास्त्री हमें बताते हैं कि ब्रहमान में हर चीज एक साथ हो रही है अगर आप इस बात को समझ लें समय का अस्तित्व ही नहीं है तो आप देखेंगे कि आप भविश्य में अपने लिए जो भी चाते हैं वे पहले से ही मौझूद है स्रिष्टी को आपकी मनचाही चीज आपको देने में जरा भी समय नहीं लगता है अपनी मनचाही चीज को पाने में जो भी देरी होती है आपकी तरफ से ही होती है आप यकीन करने में जानने में और अपनी मन चाही चीज को अपने पास महसूस करने में समय लगा देते हैं आप अपनी मन चाही चीज की फ्रिक्वेंसी पर देरी से पहुंचते हैं इसलिए आपको वह चीज पाने के लिए समय लग जाता है जैसे ही आप अपनी मंचाही चीज की फ्रिक्वेंसी पर पहुंचते हैं आपको वह चीज मिल जाती है हम अकसर सोचते हैं कि यह काम छोटा है यह तो जल्दी ही हो जाएगा या कुछ घंटों में ही हो जाएगा दूसरी तरफ हम सोचते हैं कि यह काम बड़ा है, इसमें कई महीने या कई साल लग जाएंगे, यह वो नियम है जो हमने बनाए हैं, जबकि स्रिष्टी के लिए कोई नियम नहीं होते, स्रिष्टी के लिए कुछ भी छोटा या बड़ा नहीं होता, उसके लिए सब बराबर है स्रिष्टी के मुताबिक किसी काम के लिए कोई समय और देरी नहीं होती, अगर आप अपने मन में अपनी मन चाही चीज को पाने की भावनाई जगा लें, तो स्रिष्टी जल्दी ही आपको आपकी मन चाही चीज दे देती है, हम अकसर सोचते हैं कि जादा पैसा कमाने में स समय लगता है, जैसे कि एक डॉलर छोटी सी राशी है, उसे कोई भी जल्दी से कमा सकता है, दूसरी और एक लाख डॉलर एक बड़ी राशी है और उसे कमाने में बहुत समय लगेगा, लेकिन शायद आपको इस बात का एहसास ना हो, बड़े बड़े इंडस्टिलिस्ट ए और उनके सोचने के तरीके में है, बड़े बिजनसमैन एक मिरट में लाखो डॉलर कमाने की फ्रिक्वेंसी पर है, जहां पर आप नहीं है, इसलिए आप कम समय में जादा पैसा नहीं कमा रहे, अगर आप समय के बारे में अपने विचार बदल दें और यह जान लें कि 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 अपने जीवन में जो भी चाते हैं, वे सब को जल्दी ही पा सकते हैं, आपकी मन चाही जिंदगी पाने के लिए आपको जादा लंबे समय तक इंतजार करने की जरूरत नहीं है, आपको केवल अपनी मन चाही जिंदगी की भावनाओं को अपने अंदर इसी समय जगाना है और बनाए रखना है जब तक कि आप उसे हासिल ना कर लें, तो दोस्तों मुझे पूरी उमीद है कि रॉंड़ा बर्न की बुक दस सीक्रेट पर बना हुआ यह पहला पार्ट आपको बहुत पसंद आया होगा, मैं जल्दी आपके लिए इस वीडियो का दूसरा पार्ट ले कर आउंगा तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, आपका समय शुब हो